आए देखते हैं इंवेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिटी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था छे साल बाद 1-1-1-2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस्ट पॉइंट पर मार्केट थी तभी 23rd मार्च को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और अभी शेर प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी अउधी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर निफ्टी से बैटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्कृप्षन में दी गई है 1-1-2014 को 1 lakh रुपे इस share में invest किये 6 साल बाद इस share में invest किये हुए 1 lakh रुपे हो गए March में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 lakh रुपे Nifty 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्श 2020 में उस investment की value हो गई और अभी की value है फर्स्ट पॉइंट में निफ्टी जीत गया सेकंड पॉइंट में निफ्टी जीत गया थार्ड पॉइंट में निफ्टी हार गया एक मिनिट के लिए हमें यह भी सोचना चाहिए कि ये share और nifty का index जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले 7 सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुचेगी 2020 में किसका performance better रहा ये share का या nifty का ये है पिछले 1 महिने का return ये है 2 महिने का return ये है 3 महिने का return ये है 6 महिने का return और ये है पिछले नौ महिने का रिटर तैंक यू